हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर श्वेता जोशी, आपका मेरे चैनल डॉक्टर जोशी होम्योपैथी में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे वैरिकोस वेन्स के बारे में और जानेंगे इसके लिए बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन्स। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, इसे लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वैरिकोस वेन्स को समझने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये वेन्स क्या होती हैं। हमारी बॉडी में जो है दो ब्लड कैपिलरीज होती हैं, दो तरह की होती हैं, एक है आर्टरी और दूसरी होती है वेन्स। आर्टरी जो है वो हार्ट से प्योर ब्लड जो है वो हमारे शरीर के बाकी हिस्सों में पहुंचाती है और जो वेन्स हैं वो हमारे शरीर के सारे ऑर्गन्स का अशुद्ध ब्लड जो होता है, जो इम्प्योर ब्लड है, उसको हार्ट तक ले जाती हैं। वेन्स में इस फंक्शन को करने के लिए अलग-अलग वॉल्व होते हैं। जब हमारे शरीर के निचले हिस्से से ब्लड को ऊपर के ओर पहुंचाना होता है, ऊपर की ओर धक्का देना होता है, तो वो जो फंक्शन को प्रॉपरली करने के लिए वेन्स में वॉल्व होते हैं। तो जब ये वॉल्व अपना फंक्शन जो है वो प्रॉपरली नहीं कर पाते, किसी भी तरीके से ये वॉल्व जो है वो वीक हो जाते हैं, तो इन वेन्स में एक ही जगह पे जो ब्लड है वो इकट्ठा होने लगता है। इकट्ठा होने के कारण जो वेन्स है वो आपस में ट्विस्ट हो जाती हैं, एक ही जगह पे एक गुच्छेनुमा आकृति बना लेती हैं। उस कंडीशन को हम वैरिकोज वेन्स कहते हैं। कारणों की अगर हम बात करें तो इसका मेन कारण यही है कि जो वेन्स हैं उनके जो वॉल्व हैं वो अपना प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहे हैं, वो किसी भी तरह से अगर वीक हो गए हैं तो उसके कारण वैरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम डेवलप होती है। इसके अलावा जो वेन्स हैं उनकी अगर जो वॉल्व है वो किसी भी कारण से वीक हो गई है तो उसके कारण भी वैरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम डेवलप होती है। अब हम ये देखें कि ये जो वॉल्व हैं वो किस किस कंडीशन में अपना फंक्शन प्रॉपर नहीं कर पाते या जो वेन्स की वॉल है वो किस लिए वीक हो जाती हैं, तो उसका पहला कारण आता है कि अगर आपका बीपी हाई रहता है तो उसकी वजह से आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान वैरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। इसके अलावा अगर आपकी बॉडी में हार्मोनल डिसबैलेंस है तो उसके कारण भी आपको वैरिकोज वेन्स हो सकता है। नेक्स्ट जो रीज़न आता है कि अगर आप ओवरवेट हैं, आपका वज़न बहुत ज़्यादा है तो उसके कारण भी आपको वैरिकोज वेन्स हो सकती है। नेक्स्ट जो रीज़न आता है वो ये कि अगर आपका ऐसा जॉब है जब जहाँ की आपको बहुत लंबे समय तक लगातार खड़े होना पड़ रहा है, जैसे ट्रैफिक पुलिस वगैरह जो होते हैं वो उनको बहुत लंबे समय तक एक ही जगह पे खड़े रहना पड़ता है, तो उन लोगों में वैरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलती है। सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो इसके मेन सिम्टम यही होते हैं कि आपको जनरली ये जो प्रॉब्लम है ये पैरों में होती है। तो पैरों में अगर आप देखेंगे तो आपको एक ही जगह पे हरे या नीले कलर की काफ़ी सारी वेन्स गुच्छेनुमा आपको एक जगह पे दिखाई देंगी। वहाँ पे आपको एक बल्जिंग सी भी दिखाई देती है। बहुत रेयर केसेस में कई बार इनमें दर्द भी होता है। इसके अलावा समटाइम्स जहाँ पे भी आपको वैरिकोज वेन्स हुई है, जिस भी पार्ट में हुई है, तो उसका मूवमेंट जो है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। तो ये कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं जो देखने के लिए मिलते हैं। अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन्स की। तो होम्योपैथी में बहुत अच्छी मेडिसिन है जिनको लेकर के आप अपने वैरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं।
इसमें सबसे पहली मेडिसिन आती है PULSATILLA। दोस्तों, अगर आप ये देख रहे हैं कि वैरिकोस वेन्स की जो प्रॉब्लम है वो अगर फीमेल्स में हो रही है, उनके पैरों में बहुत ज़्यादा हैवीनेस हो रही है और बहुत ज़्यादा स्वेलिंग अगर हो गई है, इतनी ज़्यादा स्वेलिंग हो गई है कि वो बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो गई हैं उस स्वेलिंग और हैवीनेस के कारण, वो एक जगह पे बैठ नहीं पा रही हैं, काफ़ी ज़्यादा रेस्टलेसनेस उनमें फीलिंग हो रही है, तो इस तरह की कंप्लेंट के लिए PULSATILLA एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदें दिन में तीन बार लेकर के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है HAMAMELIS। दोस्तों, HAMAMELIS is one of the best medicine for varicose veins. अगर पेशेंट को वैरिकोस वेन्स की प्रॉब्लम के साथ साथ बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा बर्निंग हो रही है, साथ ही साथ जिस पार्ट में भी वैरिकोस वेन्स हैं वहाँ बहुत ज़्यादा वीकनेस की फीलिंग हो रही है, तो अगर ये सिम्टम है तो HAMAMELIS आपके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसे आपको मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करना है। इसकी दस दस बूंदें दिन में दो बार लेकर के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है CALCAREA FLOUR। दोस्तों, ये भी वैरिकोस वेन्स के लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर आप ये देख रहे हैं कि वैरिकोस वेन्स की जो प्रॉब्लम है उसमें जो आपकी वेन्स है वो एक जगह पे बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो गई हैं और गांठ की तरह आपको फीलिंग आ रही है, ऐसा लग रहा है कि जैसे गांठ बन गई है, तो उस तरह की कंप्लेंट के लिए CALCAREA FLOUR एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसको आपको सिक्स एक्स पोटेंसी में यूज़ करना है। इसकी चार चार टैबलेट दिन में तीन बार लेकर के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है VIPERA। VIPERA भी वैरिकोस वेन्स के लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें जो पेशेंट है उसे जो पैर लटकाता है तो उससे बहुत ज़्यादा उसको प्रॉब्लम होती है। उसे लगता है कि अगर मैं पैर लटकाऊंगा तो मेरे जो पैर हैं वो फट जाएंगे। इस तरह की अगर वैरिकोस वेन्स की प्रॉब्लम है तो VIPERA आपके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें जो पेशेंट है वो हमेशा अपने पैरों को ऊपर रखना चाहता है। जैसे अगर बेड पे लेटा हुआ है तो अपने पैरों के नीचे तकिया लगा के रखना चाहेगा। अगर किसी चेयर पे बैठा हुआ है तो वो चाहेगा कि वो पैर लटका के ना बैठे, पैर ऊपर करके बैठे। तो इस तरह की कंप्लेन है तो VIPERA आपके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसको 200 पोटेंसी में दिन में एक बार लेकर के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है FLOURIC ACID। दोस्तों, FLOURIC ACID में जो पेशेंट है उसे किसी भी तरह की गर्माहट से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। वैरिकोस वेन्स की प्रॉब्लम के साथ साथ अगर आपको ये देखने के लिए मिल रहा है कि गर्माहट से यानी वार्म एप्लीकेशन से उसकी जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जा रही है और कोल्ड एप्लीकेशन से उसकी जो प्रॉब्लम है उसमें बहुत ज़्यादा कमी आ रही है, तो अगर इस तरह की कंप्लेन है तो FLOURIC ACID आपके लिए एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। थर्टी पोटेंसी में दो दो बूंदें दिन में तीन बार लेकर के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ HOMEOPATHIC MEDICINES थी जिन्हें आपको अपने सिम्टम्स के हिसाब से लेना है। इसके अलावा एक ड्रॉप आपको किसी भी तरह के वैरिकोस वेन्स की प्रॉब्लम है उसमें लेना ही है, उसका नाम है NL थर्टीन। ये ड्रॉप जो है वो वैरिकोस वेन्स के लिए बनाया गया है। इसकी बीस बीस बूंदें आप दिन में तीन बार लेकर के यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ HOMEOPATHIC MEDICINES थी जिनको लेकर के आप अपने वैरिकोस वेन्स की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कुछ प्रिकॉशंस भी ध्यान रखना है। अगर आप ओवरवेट हैं तो आपको कुछ योगा या एक्सरसाइजेस करना है जिससे कि आपका वेट कम हो।
अगर आपका जॉब ऐसा है कि जब आपको बहुत लंबे समय तक खड़े होना है तो आपको ये ध्यान रखना है कि हर एक घंटे पे आपको कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए बैठना है। अगर आपको वैरिकोज़ वेन्स की प्रॉब्लम ऑलरेडी हो चुकी है तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप सोते हुए जो अपने पैर हैं उनके नीचे एक तकिया लगा के सोएं, उन्हें एलिवेट करके सोएं, ताकि उससे ब्लड फ्लो में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिले। तो इस तरह से कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स लेकर के प्लस प्रिकॉशन रख करके आप अपने वैरिकोज़ वेन्स की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ बेल बटन को भी दबाइए ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस टाइम से मिलते रहें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।